Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का नेक्स्ट टॉपिक, जो कि आप लोगों के विद्युत धारा यानी कि Electriccurrent नाम के चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक है। इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि विद्युत धारा जो है वो धातु से ही क्यों प्रवाहित होता है, Metal से ही क्यों प्रवाहित होता है और धातु से क्यों नहीं, और विद्युत धारा की दिशा क्या होती है। ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए समझते हैं कि धातु से विद्युत धारा का क्यों प्रवाह होता है। देखिए, इसको समझने के लिए मैं यहाँ पर एक धातु का रॉड ले ली हूँ, छड़ ले ली हूँ, ठीक है, और एक यहाँ पर मैं अधातु का छड़ ले ले रही हूँ, ठीक है। क्लियर हो गई। देखिए, जो धातु होते हैं ना, उनके परमाणु, परमाणु को आप लोग जानते ही होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। जिस तरह हमारा शरीर कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, उस तरह हर वस्तु परमाणु से मिलकर बना होता है। और जो परमाणु का देखा गया, वैज्ञानिकों ने देखा कि भाई परमाणु का स्ट्रक्चर कैसा है, तो उन्होंने बताया कि जो परमाणु का स्ट्रक्चर है ना, तो वो इस तरह होता है, ठीक है। एक मिनट, इसको मिटा देती हूँ। इस तरह परमाणु का स्ट्रक्चर होता है। ये क्या है? परमाणु। और वैज्ञानिकों ने बताया कि परमाणु में तीन चीज़ें होती है, कौन कौन सी? Electron, प्रोटॉन और neutron, ठीक है। Electron पर माइनस चार्ज यानी कि negativecharge, और प्रोटॉन पर positivecharge होता है। और electron, प्रोटॉन और neutron ही मिलकर परमाणु बनाते हैं, और यही है परमाणु का स्ट्रक्चर। अब देखिए, जो प्रोटॉन है और neutron है, प्रोटॉन और neutron मिलकर ये बीच वाला जो है ना प्लस वाला भाग, इसको बोलते हैं नाभिक। तो प्रोटॉन और neutron मिलकर ये नाभिक बनाते हैं। इसमें प्रोटॉन और neutron दोनों होते हैं, ठीक है। और इस पर प्लस पता है क्यों दिखाया गया है? क्योंकि प्रोटॉन पर क्या है, positivecharge है, इसीलिए ये जो नाभिक है इसको प्लस यानी कि positivecharge में दिखाया जाता है, ठीक है। अब जो electron होता है ना, ये देख रहे हैं आप लोग गोल गोल, ये कक्षक, इसको क्या बोला जाता है? कक्षक। एक तरीके से रास्ता है, कमरा है ये। ये हर कक्षक का अलग नाम है, इसका के नाम है, इसका एल नाम है, इसका एम एन ओ, इस तरह होता है, ठीक है। तो इसी कक्षक में, इसी कमरे में क्या होता है, ये जो electron होते हैं वो घूमते रहते हैं। Electron ऐसे ऐसे घूमते रहते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे घूमते रहते हैं। अब आप लोगों के मन में ये सवाल उठता होगा कि ये electron ठीक है घूमते रहते हैं, लेकिन कोई तो ऐसा सिचुएशन आता होगा जब electron ये भाग जाए। ऐसा भी तो हो सकता है कि electron इस कक्षा में ना घूमे, भाग जाए, यहाँ से फ्री हो जाए। तो देखिए, ऐसा इसलिए नहीं होता है। देखिए, मैं आप लोगों को बताई हूँ ना कि पॉजिटिव और negativecharge एक दूसरे से क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, एक दूसरे के पास में खींचते हैं, आकर्षण बल लगता है। तो ये जो नाभिक होता है ना, इस पर कौन सा चार्ज होता है? प्लस चार्ज। और electron क्या है? माइनस चार्ज। तो ये जो positivecharge है negativecharge को इस तरह खींचे रहता है, electron को खींचे रहता है, और खींचने की वजह से electron भाग नहीं पाते और इसी कमरे में घूमते रहते हैं, चक्कर लगाते रहते हैं। इसी कक्षक में क्या कहते रहते हैं? चक्कर लगाते रहते हैं। किसके कारण? नाभिक के आकर्षण बल के कारण ये खींचा रहता है, इसीलिए, ठीक है।
इसका भी लिमिटेशन होता है कि पहला कक्षक में कितना electron होगा, दूसरा कक्षक में, में कितना electron होगा, तीसरा कक्षक में कितना electron होगा। ये सारी चीज़ें हम लोग केमिस्ट्री में पढ़ेंगे, अभी हम लोग फिजिक्स पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा हिंट दे दी मैं कि परमाणु किसे कहते हैं। तो ये हो गया पूरा परमाणु का स्ट्रक्चर। अब देखिए धातु में होता क्या है, जो बाहर वाला कक्षक होता है ना, बाहर वाला कक्षक, जैसे कि ये पहला कक्षक है, ये वाला दूसरा कक्षक है, ये तीसरा कक्षक है। जो बाहर वाला कक्षक होता है उसमें जो धातु का परमाणु होता है, धातु के परमाणु में बाहर वाले कक्षक में एक या फिर दो या फिर तीन electron पाए जाते हैं, एक, दो या फिर तीन। और होता क्या है, ये electron मान लीजिए पा रहे, यहाँ पर घूम रहे हैं, होता क्या है, ये जो नाभिक जो है ना, ये पास वाले कक्षक को अच्छे से खींचा रहता है क्योंकि ये पास में रहते हैं। अच्छा मान लीजिए मैं एग्जांपल देकर आप लोगों को समझाती हूँ। अगर एक कमरे में एग्ज़ाम चल रहा है, यहाँ पर एक टीचर है, इसको यहीं पर खड़ा होकर सारे स्टूडेंट्स पर नज़र रखना है कि कौन चीट कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। और यहाँ पर क्या है, स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं ऐसे ऐसे, ठीक है, इस तरह बैठे हुए हैं। देखिए यहाँ पर ये टीचर है कोई, ठीक है, ये क्या करेगा, इसका क्या करना है, इसको देखना है कि कौन कौन स्टूडेंट्स चीट कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। तो ये क्या करेगा कि जो आगे वाले स्टूडेंट्स है या फिर जो इसके पास वाले स्टूडेंट्स है उसको तो बहुत अच्छे तरीके से देख लेगा कि हाँ कौन चीट कर रहा है, लेकिन जो पीछे वाला स्टूडेंट्स होगा ना, जो पीछे वाला विद्यार्थी होगा, वो आसानी से चीट कर लेगा क्योंकि वो क्या है, पीछे है। और ये जो टीचर का प्रभाव है इनका इस इस स्टूडेंट्स पर, यानी कि सबसे पीछे वाले स्टूडेंट्स पर नहीं पड़ेगा, यानी कि उतने अच्छे से वो क्या करेंगे, जांच नहीं कर पाएंगे कि कौन चीट कर रहा है। उसी तरह यहाँ पर होता है, ये नाभिक जो होता है ना, ये पास वाले कक्षक के इसको इसको क्या करता है, अच्छे से खींच कर रखता है, लेकिन जो बाहर वाला कक्षक होता है ना, बाहर वाले कक्षक पर उतना ज़्यादा खिंचाव बल नहीं लग पाता है, यानी उतना ज़्यादा आकर्षण बल नहीं लग पाता है, और इसीलिए ये electron जो होते हैं ना, इस तरह फ्री होकर निकल जाता है, फ्री हो जाते हैं, ठीक है, ये कक्षक में घूमते घूमते निकल जाते हैं और फ्री हो जाता है, मुक्त हो जाते हैं। तो देखिए होता क्या है, आगे मैं आप लोगों को बता रही हूँ, इसको अब मिटा दे रही हूँ मैं। तो सभी धातु के सभी परमाणु में क्या होता है, बाहर में एक या फिर दो या फिर तीन electron होते हैं, जो क्या होते हैं, बाहर निकल जाते हैं, फ्री हो जाते हैं। अब देखिए धातु का रॉड है, अब इसमें से भी तो परमाणु, एक मिनट, धातु का ये जो रॉड है इसमें भी तो परमाणु होंगे, और इसमें से जो परमाणु होते हैं, ये इस परमाणु से electron क्या होते हैं, बाहर निकल जाते हैं। इस तरह बहुत सारे electron इस तरह फ्री हो जाते हैं, और इसी धातु के इसी धातु के क्षण में क्या होते हैं, रेंडमली इधर उधर गति करते रहते हैं। कोई इधर गति करेगा, कोई इधर गति करेगा, कोई इधर गति करेगा, कोई इधर गति करेगा, इस तरह इस तरह, ठीक है। यानी कि फ्री electron, इनको क्या बोलते हैं, मुक्त electron, ठीक है, मुक्त electron, ये electron शॉर्टकट में लिख दी हूँ, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं, फ्री electron. ये उधर उधर गति करते रहते हैं। तो धातु में फ्री electron होते हैं और जैसे ही हम लोग इसको बैटरी से जोड़ते हैं और विद्युत धारा प्रवाहित होती है, मान लीजिए ऐसे मैं जोड़ दी, ठीक है, ये बैटरी का पॉजिटिव और ये निगेटिव, तो जोड़ दी। अब ये electron जो इधर उधर गति कर रहे थे, रैंडमली गति कर रहे थे, वो क्या होंगे कि एक दिशा में सभी electron क्या होंगे, एक दिशा में गति करने लगेंगे, यानी कि सब इधर गति करने लगेंगे इस तरह, ठीक है। सारे के सारे electron क्या करेंगे, इसी दिशा में गति करेंगे। और इसी वजह से जब ये एक ही दिशा में प्रवाहित होने लगेंगे तो जब आवेश प्रवाहित होता है तो उसमें क्या होता है, विद्युत धारा देखी जाती है। तो यहाँ पर इस धातु के रॉड में यही मुक्त electron का प्रवाहित होने लगना, एक दिशा में, एक दिशा में प्रवाहित होने लगना क्या कहलाता है, विद्युत धारा कहलाता है। और इसी कारण जो धातु होता है ना, मुक्त electron होते हैं उसमें, और यही कारण होता है कि उसमें धारा प्रवाहित होती है, ठीक है। अब देखिए अधातु में क्यों नहीं प्रवाहित होती है, ये अधातु का छड़ है, क्यों नहीं प्रवाहित होती है? इसके जो परमाणु होते हैं ना, उसके जो कक्षक होते हैं वो पास पास होते हैं, ऐसे ऐसे पास पास होते हैं, ठीक है, पास पास होते हैं। और इसी वजह से, और जो अधातु में electron होते हैं बाहरी कक्षा में, वो एक दो या फिर तीन नहीं होते हैं, चार पाँच छः सात इस तरह कर कर रहते हैं, ठीक है। तो होता क्या है, जो ये नाभिक है वो पास पास कक्षक होने की वजह से नाभिक का जो आकर्षण बल है ना, वो बाहरी कक्षक वाले पर भी ज़्यादा लगता है, ठीक है। बाहर कक्षक में जो electron होते हैं उनको भी अच्छे से खींच कर रखता है, और इसीलिए अधातु में जो electron होते हैं बाहरी कक्षा में, वो बाहर नहीं निकल पाते हैं, वो फ्री नहीं हो पाते, मुक्त नहीं हो पाते, और इसी कारण से अधातु में कोई फ्री electron नहीं होता। और इसी वजह से जैसे ही हम लोग उसमें धारा प्रवाहित करते हैं, धारा नहीं प्रवाहित होता है, क्योंकि फ्री electron रहेगा ही नहीं, तो धारा कैसे प्रवाहित होगा, ठीक है। तो इसीलिए अधातु में Electriccurrent नहीं प्रवाहित होता है और धातु में फ्री electron होने के कारण धारा यानी कि Electriccurrent प्रवाहित होता है। क्लियर हो गई बात। अब चलिए समझते हैं विद्युत धारा की दिशा, कि किस दिशा में विद्युत धारा प्रवाहित होती है। उसके लिए मैं फिर से यहाँ पर एक धातु का रॉड ले रही हूँ, यानी कि छड़ ले रही हूँ। धातु का क्यों ले रही हूँ, क्योंकि धातु से ही विद्युत धारा प्रवाहित होगी, अधातु से नहीं। ये लो, ये तो आप लोग अभी समझे, ठीक है। इसमें क्या है, इस धातु में मुक्त electron है, यानी कि फ्री electron बहुत सारे हैं, ठीक है। देखिए मैं यहाँ पर electron को बना दी हूँ, electron का सिंबल ऐसे ही होता है, ठीक है। ये फ्री electron इस धातु में पूरा भरे पड़े हैं। लेकिन इससे पहले एक और बात समझिए, अगर मैं आप लोगों को एक पानी की टंकी दे रही हूँ ऐसे, ठीक है, ये पानी की टंकी है, इससे पाइप से एक और टंकी जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये है टंकी वन, ये है टंकी टू, और इसमें जितना टंकी वन में जितना पानी भरा है, जितना जल भरा है, उतना ही जल टंकी टू में भी भरा है, ठीक है।
और मैं चाहती हूँ कि टंकी वन से टंकी टू में क्या हो, ये जो जल है वो प्रवाहित हो, ठीक है। टंकी वन से टंकी टू में क्या हो, जल की प्रवाह हो। तो क्या ये जल की धारा प्रवाहित होगी? बिल्कुल नहीं प्रवाहित होगी, क्योंकि दोनों में बराबर मात्रा का पानी भरा हुआ है और ये प्रवाहित नहीं होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टंकी टू का लेवल, पानी का जो जल का स्तर है वो क्या करना पड़ेगा, कम कर देना पड़ेगा। अब जैसे ही हम इस जल को आधा भरेंगे, यानी कि जल का स्तर आधा कर देंगे, लेवल आधा कर देंगे, अब आपको लगता है कि टंकी वन से टंकी टू में जल की धारा प्रवाहित होगी? बिल्कुल प्रवाहित होगी, यहाँ से ऐसे इसमें प्रवाहित होने लगेगी, ठीक है। यानी कि ये उच्च स्तर से, ठीक है, हाई लेवल से, हाई लेवल से लो लेवल की तरफ क्या हो रही है, ये जल की धारा प्रवाहित हो रही है। ठीक हो गई, यहाँ तक क्लियर है। अब इसको बचा कर रखिए, इस चीज़ को हम इसमें लाकर समझेंगे। देखिए यहाँ पर धातु का रॉड था, अब यहाँ पर फोकस कीजिए, ये electron है, ठीक है, मुक्त electron. अब इसको इस धातु के छड़ से हम विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, एक बैटरी जोड़ देंगे ऐसे। देखिए बैटरी को मैं यहाँ पर टोटल बना ही दे रही हूँ, ऐसे होता है बैटरी, ठीक है, ये अच्छा बना है। होता क्या है कि ये जो बैटरी होता है इसमें दो पदार्थ पाया जाता है, सी वन और सी टू, ठीक है, सी वन और सी टू, ठीक है। तो बैटरी में सी वन और सी टू दो पदार्थ पाया जाता है। और होता क्या है, जो सी टू, ये वाला जो सी टू है, ये वाला बाहर वाला, ये सब क्या है, C two. C two C one से ऐसी अभिक्रिया करता है, यहाँ पर ऐसा केमिकल रिएक्शन होता है कि सी टू जो है ना, इस सी वन से सारे के सारे electron खींचकर यहाँ पर ला देता है, यानी कि सारा का सारा negativecharge यहाँ पर आ जाता है, टोटल यहाँ पर आ जाता है, और सी वन पर टोटल पॉजिटिव बच जाता है, यानी कि positivecharge, सारा का सारा electron वहाँ चला जाएगा तो यहाँ पर positivecharge ही ना बचेगा। तो इसीलिए जो बैटरी होता है ना, बैटरी का एक वाला सिरा, यानी पहले वाला सिरा क्या होता है, negativecharge, और दूसरा वाला सिरा positivecharge होता है, क्योंकि सारे के सारे electron एक सिरे पर आ जाते हैं तो वो क्या हो जाता है, निगेटिव टर्मिनल हो जाता है, और सारे के सारे प्रोटॉन यानी कि एक सिरे पर बच जाते हैं तो वो क्या हो जाता है, पॉजिटिव टर्मिनल। तो ये हो गया बैटरी का पॉजिटिव वाला सिरा और ये हो गया निगेटिव वाला सिरा, ठीक है। अब बात को ध्यान दीजिए, इस बैटरी को हम टोटल जोड़ दिए, इसमें भी लाकर ऐसे जोड़ दिए हैं। सुनिए बात को, यहाँ पर सारे के सारे electron हैं, ये सारे के सारे electron यहाँ पर जाते हैं और सारे के सारे electron यहाँ पर आ जाते हैं, प्रवाहित होकर। और जब यहाँ तक आते हैं तो ये भी electron पर क्या है, माइनस चार्ज। ये जो धातु में electron फ्री घूम रहे हैं इन पर भी माइनस चार्ज है। तो माइनस माइनस चार्ज एक दूसरे से क्या करते हैं, तो एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, यानी कि धक्का लगाकर दूर भगाते हैं। तो जैसे ही यहाँ से electron चलकर यहाँ तक जाएगा, यानी कि ये electron इस electron को धक्का लगाएगा और ये सारे electron क्या होंगे, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, प्रतिकर्षण होगा और सारे के सारे electron इस दिशा में गति करने लगेंगे, सारे के सारे electron इधर भागने लगेंगे, ठीक है, प्रतिकर्षण के कारण, विरोध के कारण, ठीक है। सारे के सारे electron देखिए एक दिशा में प्रवाहित होने लगे, एक दिशा में प्रवाहित होने लगे। और यहाँ पर क्या है भाई, यहाँ पर है positivecharge, और पॉजिटिव और निगेटिव में क्या होता है, आकर्षण होता है, यानी कि खिंचाव होता है, एक दूसरे को पास बुलाते हैं। तो ये पॉजिटिव बोलता है कि तू आ जाए यहाँ पर इस electron को, तो ये सारे के सारे electron इधर से इधर जाने लगते हैं और एक तो electron इधर से इधर से जा ही रहे हैं, यानी कि यहाँ पर एक सर्किल पूरा हो जा रहा है। इधर से electron जाएंगे ऐसे होकर, फिर ऐसे जाकर, फिर ऐसे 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 चलने लगेगा, यानी कि एक दिशा में इधर क्या होने लगे, electron प्रवाहित होने लगेंगे। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि vidhut धारा की दिशा क्या होगी, यानी कि Electriccurrent किधर से प्रवाहित होगा, ठीक है। तो देखिए बात को ध्यान से सुनिए, भले ही electron क्या हो रहे हैं, इधर से इधर प्रवाहित हो रहे हैं, लेकिन जो विद्युत धारा की दिशा होगी वो इधर से इधर होगी, ठीक है। विद्युत धारा की दिशा, विद्युत धारा की दिशा पॉजिटिव टर्मिनल से, यानी कि प्लस वाले सिरे से माइनस वाले सिरे की तरफ, यानी कि ऐसे विद्युत धारा की दिशा होगी। क्यों? क्योंकि हाई लेवल से लो लेवल की तरफ धारा बहती है। यहाँ पर अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जिस तरह पानी के टंकी में से हाई लेवल से लो लेवल की तरफ धारा प्रवाहित हो रही थी, बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर हाई कौन है, किसको ज़्यादा माना गया है, किसको अधिक माना गया है, प्लस को, और किसको कम माना गया है, माइनस को। तो ऐसा माना जाता है और पहले के लोगों ने भी बताया है कि ये जो प्लस चार्ज है ना, प्लस टर्मिनल से ही विद्युत धारा माइनस टर्मिनल की तरफ प्रवाहित होती है, ठीक है। यानी कि हाई लेवल से लो लेवल की तरफ विद्युत धारा प्रवाहित होती है। भले ही electron की दिशा विपरीत हो, भले ही electron इधर से इधर प्रवाहित हो रहा है, बाएं से दाएं प्रवाहित हो रहा है, ठीक है, लेकिन धारा का दिशा बिल्कुल electron के दिशा के उल्टा होगा, यानी कि इधर से electron प्रवाहित होंगे तो धारा की दिशा इधर से होगी, ठीक है। तो धारा की दिशा पॉजिटिव टर्मिनल से निगेटिव टर्मिनल की तरफ होती है, ये बात आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। electron के दिशा के विपरीत होता है, electron की दिशा के उल्टा होता है विद्युत धारा की दिशा, ठीक है, ये आप लोगों को याद रखना है। दिमाग की बत्ती जली, लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।